तो फिल्म की शुरुआत होती है और हमें Barry नाम के एक लड़के को देखते हैं, यानी कि The Flash को। वो अपने ऑफिस के लिए तैयार था और जाने से पहले एक बेकरी पर रुककर सैंडविच ऑर्डर करता है। तभी उसके हेड की कॉल आती है जो बताते हैं कि एक बिल्डिंग से कुछ चोरों ने पॉइजन जहरीली गैस को चुरा लिया है, तुम्हें जल्दी वहाँ पर पहुँचकर उन चोरों को पकड़ना होगा। वहाँ पर हर तरफ तबाही फैली हुई है। अब Barry जल्दी से अपना सूट पहनता है और गौतम सिटी पहुँच गया था, जिसके भागने की रफ्तार बहुत तेज थी, जो उसे सेकंड्स में दूसरी जगह पर पहुंचा दिया करती थी। अब खैर Flash उस जगह पर पहुंच जाता है जहां पर चोरी हुई थी। वहां पर ये आकर देखता है कि हर तरफ बहुत बुरा हाल था, चारों तरफ तबाही फैली हुई थी। इसीलिए अभी अपनी मदद के लिए बैटमैन को बुलाता है। अब एंट्री होती है बैटमैन की, जो अपनी बाइक पर उन चोरों का पीछा कर रहा था। उधर Flash देखता है जिस बिल्डिंग में चोरों ने चोरी की थी वो बिल्डिंग पूरी तरह से तबाह हो चुकी थी। उस बिल्डिंग के सबसे ऊपर वाले हिस्से में हॉस्पिटल था, साथ ही एक कमरे में बहुत सारे बच्चे थे जो बिल्डिंग के तबाह होने की वजह से नीचे गिर रहे थे। लेकिन Flash अपनी super speed और पावर का इस्तेमाल करके सभी बच्चों को बचाने की कोशिश कर रहा था। यहाँ पर उसकी बैटरी भी लो हो जाती है, तभी उसने हवा में सब कुछ रोक दिया था और एक माइक्रोवेव से कुछ चीजें निकाल कर खाता है, कुछ फ्रिज से खाता है, जिसके बाद उसकी बैटरी चार्ज हो गई थी। अब वो सभी बच्चों को एक एक करके बचाता है। सभी की उसने एक लाइन बना दी थी और फिर बड़े ही आराम से सभी बच्चों को पकड़कर सही सलामत नीचे उतार लेता है। इसके बाद हमें बैटमैन दिखाया जाता है जो उन चोरों का अब तक पीछा कर रहा था। वो अपनी बाइक को टक्कर मार के उन चोरों की गाड़ी के ऊपर चढ़ गया था। अब उन सभी को मार मार के गाड़ी से बाहर निकाल देता है। अब इन्हीं के साथ लड़ाई करते हुए वो उस गाड़ी समेत उस चोर के साथ पुल से नीचे गिर जाता है, जिसके पास पॉइजन जहरीली गैस थी। बैटमैन और वो चोर पुल से लटके हुए थे। तभी यहाँ पर आती है वंडर वुमन, जिसने अपनी रस्सी फेंक कर बैटमैन और उस चोर को बचा लिया था। उधर Flash ने भी सबकी जान को बचा लिया था और फिर जिसके बाद उन चोरों को पुलिस के हवाले कर दिया जाता है। इसके बाद Barry यानी कि Flash दोबारा उसी बेकरी में जाता है और अपने लिए सैंडविच लेकर ऑफिस आ गया था, जहां पर उसको बॉस से अब बहुत डांट पड़ती है क्योंकि वो लेट हो गया था। मगर खैर वो ऑफिस में अपना काम पूरा करता है और फिर जिसके बाद उसकी मुलाकात होती है अपनी एक पुरानी दोस्त से जो कि एक वकील थी। वो Flash यानी कि Barry से कहती है कि मैं तुम्हारे डैड के केस पर काम कर रही हूँ और मुझे इस बात का बहुत दुख है कि मैं उन्हें नहीं बचा सकती क्योंकि सारे सबूत तुम्हारे डैड के खिलाफ हैं। सबका यही कहना है कि तुम्हारे डैड ने तुम्हारी मॉम को मार दिया था, कल वो अदालत में पेश होंगे और मुझे लगता है उन्हें सजाए मौत हो जाएगी। ये बात सुनकर Barry को गुस्सा आ जाता है क्योंकि वो जानता था कि उसकी मॉम को उसके डैड ने नहीं मारा। अब रात को Barry दोबारा से अपना The Flash का सूट पहनता है और अपने पुराने घर के सामने जाकर खड़ा हो गया था और उस दिन को याद करने लगता है जिस दिन उसकी मॉम की मौत हुई थी। दरअसल उस दिन हुआ ये था कि उसकी मॉम खाने में कुछ नया बनाने वाली थी, जब वो मार्केट से सामान लेने गई तो वो टोमेटो केचप भूल आई थी और फिर जिसे लेने वो Barry के डैड को भेजती है, क्योंकि टोमेटो केचप उस रेसिपी के लिए बहुत जरूरी था। अब Barry के डैड टोमेटो केचप लेने मार्केट चले गए और Barry खुद अपने कमरे में आ गया था। कुछ देर के बाद Barry को अपनी मॉम के चिल्लाने की आवाज आई। जब उसने बाहर आकर देखा तो उनके घर में चोर आ गए थे, जो Barry की मॉम को चाकू मारकर वहाँ से भाग जाते हैं। पर साथ ही वहाँ पर उसके डैड भी आ गए थे, मगर चाकू लगने की वजह से उसकी मॉम की मौत हो गई। तभी उधर पुलिस भी आ जाती है, जिन्हें देखकर ये लग रहा था कि Barry की मॉम को Barry के डैड ने मारा है, क्योंकि उस वक्त उसकी मॉम के पास उसके डैड बैठे थे और यही वजह थी पुलिस उन्हें पकड़कर अपने साथ ले गई। अब कहानी दोबारा से प्रेजेंट यानी कि मौजूदा दौर में आती है। Barry यानी कि जो अब The Flash के रूप में था, वो सोचता है अगर उसकी मॉम मरती ही ना तो उसके डैड भी आज पुलिस के पास ना होते। ये सोचकर वो अपनी पावर स्पीड का इस्तेमाल करता है और बहुत तेज भागता है। भागते हुए उसके पाँव से बिजली निकल रही थी। अब वो भागते भागते उसने टाइम ट्रेवल कर लिया था। वो एक अलग ही दुनिया में पहुंच जाता है जहाँ पर उसे अपनी माजी में हुए सभी हादसे याद आने लगते हैं, जिसे चाहता तो वो बदल भी सकता था, मगर खैर वो दोबारा से अपनी दुनिया में आ जाता है और आकर अब वो सीधा बैटमैन के पास जाता है। उससे कहता है अगर पास्ट में मेरी मॉम मरी ही ना होती तो आज मेरे डैड को जेल ना होती। क्यों ना मैं इन सब चीजों को पास्ट में जाकर दोबारा से सब कुछ ठीक कर दूं, मैं बदल दूं इन चीजों को। बैटमैन कहता है Flash ऐसा करना बेवकूफ़ी होगी, क्योंकि अगर हमारी जिंदगी में ऐसे हादसे पेश ही ना आते तो आज हम कभी भी इस मुकाम पर ना होते। अगर तुम्हारी मॉम की मौत ना हुई होती तो तुम The Flash ना बनते, और ठीक ऐसे ही अगर मेरे मॉम डैड ना मरते तो मैं कभी बैटमैन ना बनता। इसीलिए जो हो गया उसे भुला दो। ऐसे टाइम के साथ छेड़छाड़ करना बहुत भारी पड़ सकता है। मगर Flash फिर भी बैटमैन की बातों पर यकीन नहीं करता। वो अपना सूट पहनता है और अपनी बिजली जैसी रफ्तार का इस्तेमाल करके बहुत जोर जोर से भागता अपने पास्ट माजी में पहुंच गया था, जब उसकी मॉम मार्केट में रेसिपी का सामान लेने आई थी। अब वहां पर जाकर वो करता ये है, उसने अपनी मॉम की बास्केट में टोमेटो केचप को रख दिया था ताकि जब वो घर जाएं तो उनके पास टोमेटो केचप हो और उसकी मॉम उसके डैड को फिर घर से बाहर केचप लेने ना भेजे, और इस तरह उनका घर अकेला भी नहीं होगा, उनके घर में कोई चोर भी नहीं आएगा। इस तरह से उसकी मॉम की मौत भी नहीं होगी, उसके डैड को भी पुलिस लेकर नहीं जाएगी। अब ये सब कुछ ठीक करने के बाद Flash दोबारा से अपनी स्पीड से भागता हुआ अपने टाइम यानी कि अपने प्रेजेंट में जा रहा था। तभी उसे एक अजीब सा आदमी मुक्का मारता है और फिर जिसके बाद Flash अपने ऐसे टाइम में चला गया था जब वो 18 साल का था। वहाँ पर पहुंचकर वो अपने घर जाता है और अपने मॉम डैड से मिलकर बहुत खुश होता है। उसे लग रहा था कि उसने अपनी मॉम के पास्ट में जाकर सब कुछ ठीक कर दिया है, मगर तभी वो खिड़की से देखता है इस टाइम का Barry अपने घर आ रहा था।
अब मैं यहाँ पर आपको इन दोनों Barry के बारे में बता दूं। प्रेजेंट के Barry को हम Barry वन कहेंगे, जबकि इस टाइम के Barry को जो 18 साल का है उसे Barry टू कहकर बुलाएंगे। यहाँ पर Barry वन Barry टू को साइड पर ले जाता है और कहता है मैं तुम्हारा फ्यूचर हूँ। तभी उसे पता चलता है कि आज वो दिन था जब Barry को The Flash बनने की पावर ताकतें मिली थी। आज का दिन बहुत खास है, यानी कि आज तुम्हें पावर्स मिलने वाली है और हर हाल में तुम्हें उन पावर्स, उन ताकतों को हासिल करना होगा। अगर तुमने ऐसा ना किया तो मैं भी कभी भी अपनी दुनिया में वापस नहीं जा पाऊंगा। इसके बाद अब Barry वन Barry टू को लेकर उस जगह पर पहुंच जाता है जहां पर उसे The Flash बनने की पावर्स मिली थी। वो दरअसल एक लैब था। यहाँ पर Barry टू बहुत ज्यादा डरा हुआ था। Barry वन उसको एक कुर्सी पर बिठाता है और तभी खिड़की से जोरदार कड़कड़ाती चमकती हुई बिजली Barry वन के अंदर से गुजरते हुए Barry टू में आ गई थी, जिसका मतलब ये था कि Barry टू को The Flash बनने की पावर्स मिल गई थी, मगर Barry वन ने अपनी सारी पावर्स को खो दिया था, जिस वजह से अब वो अपने टाइम यानी कि अपने प्रेजेंट में भी वापस नहीं जा सकता था। वहीं पर दूसरी तरफ हम इसी timeline यानी कि पास्ट वाले Barry टू को देखते हैं, जो अपनी पावर्स, अपनी ताकतें हासिल करने के बाद इतना खुश था कि सड़कों पर यहाँ वहाँ भागने लगता है। उसने अभी सही तरह से The Flash की पावर्स को जाना ही नहीं था कि उसके भागने से कितनी तबाही हो सकती है। वहाँ पर रोड्स पर बहुत से एक्सीडेंट्स भी हो जाते हैं। Barry वन Barry टू को समझाता है कि तुम्हें अपनी पावर्स पर काबू पाना होगा, जिसके बाद वहाँ पर दोनों की नजर टीवी पर पड़ती है, जिसमें General Zod बता रहा था कि एक सुपर हीरो यहाँ तुम्हारी दुनिया में है, अगर तुमने उसे मुझे वापस न दिया तो मैं पूरी दुनिया को तबाह बर्बाद कर दूंगा। General Zod की बातें सुनकर Barry समझ गया था कि ये सुपरमैन की बात कर रहा है। वो सोचता है अगर सभी सुपर हीरोज को इसी दुनिया यानी कि माजी की दुनिया में बुला लिया जाए तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। हम सभी मिलकर General Zod की आर्मी का मुकाबला करेंगे जो सुपर हीरोज का दुश्मन है। क्योंकि Barry को अच्छे तरीके से याद था, उसने पास्ट में देखा था कि सुपरमैन General Zod की आर्मी के सामने अकेला पड़ चुका था। उस वक्त Barry भी अपने The Flash के रूप में था, लेकिन वो सुपरमैन को ना बचा सका क्योंकि उस वक्त उसे नई नई पावर ताकतें मिली थी। अब ये सब कुछ जानने के बाद Barry वन यानी कि प्रेजेंट से आया हुआ Flash यहाँ पर सभी हीरोज के बारे में सर्च करने लगता है, जिससे उसे पता चला था कि इस दुनिया में तो सुपर हीरोज का कोई अता पता नहीं है कि वो कहाँ पर है। वंडर वुमन को तो इस दुनिया में किसी ने देखा ही नहीं, और जबकि एक्वामैन तो इस दुनिया में पैदा ही नहीं हुआ। तभी यहाँ पर Barry टू Barry वन को बताता है कि गौतम सिटी में एक बैटमैन रहता है, पर मैं उसके बारे में कुछ ज्यादा खास नहीं जानता। अब ये उसे वहाँ पर अपने साथ ले गया था, जहाँ पर जाकर Barry वन एक बहुत पुराने बैटमैन से मिलता है और उससे सुपरमैन के बारे में पूछता है। बैटमैन बताता है बहुत सालों पहले एक एलियन बच्चा एक पॉट में जमीन पर आकर गिरा था, मगर साइबेरिया की एक क्रिमिनल टीम उसे उठाकर ले गई और मुझे लगता है इस दुनिया का वो ही सुपरमैन है। ये सुनकर Barry कहता है तो फिर तो हमें किसी भी हाल में उसे बचाना होगा, क्योंकि General Zod जमीन पर आ गया है। अगर उसे रोका ना गया तो वो पूरी दुनिया को बर्बाद कर देगा और सुपरमैन के बिना तो हम Zod को भी नहीं हरा सकते।
अब ये तीनों बैटमैन को लेकर उसके बैट स्पेस में बैठकर उस फैसिलिटी तक पहुंच जाते हैं जहां पर सुपरमैन को कैद किया गया था। उधर पहुंचने के बाद अब ये वहां पर सबको एक एक करके मार रहे थे। Barry वन ने अपने The Flash का सूट Barry टू को दे दिया था, क्योंकि इस वक्त पावर्स इस दुनिया के Barry टू के पास थी। वहाँ पर सभी सोल्जर्स Flash को मारने वाले थे। उसके सामने Barry वन आ जाता है, मगर इस दुनिया के Flash यानी कि Barry टू ने प्रेजेंट के Barry को बचा लिया था। Barry की हालत यहाँ पर बहुत खराब थी, उसे उल्टी आने लगती हैं। तभी यहाँ पर एंट्री लेता है बैटमैन। उसने एक एक करके सभी सोल्जर्स को मार दिया था। फिर अब ये तीनों उस जगह पर जाते हैं जहाँ पर सुपरमैन को रखा हुआ था। जब ये अंदर जाकर देखते हैं तो उधर कोई सुपरमैन नहीं था, बल्कि एक लड़की थी। ये तीनों से देखकर बहुत हैरान थे। तभी वहाँ पर लाल रंग की रोशनी जलती है और सायरन बजने लगे थे। अब जल्दी से Barry उस लड़की को उठाता है और साथ ही उसका सूट भी ले लेता है। इसका मतलब वो सुपर गर्ल थी। तो हुआ कुछ यूँ था कि जब Barry ने अपने पास्ट माजी में जाकर अपनी मॉम की बास्केट में टोमेटो केचप को रखा तो इसकी उस छोटी सी गलती की वजह से एक नया timeline बन गया और सुपरमैन की जगह सुपर गर्ल इस दुनिया में आ गई, जो अब काफी कमजोर पड़ चुकी थी। अब ये तीनों अपने साथ उस सुपर गर्ल को लेकर किसी तरह उस फैसिलिटी से बाहर आ गए थे, जहाँ पर इनको चारों तरफ से वहाँ के सोल्जर्स घेर लेते हैं। मगर बाहर आते ही सुपर गर्ल सूरज की रोशनी की वजह से ठीक होने लगती है। उसकी पावर्स भी वापस आ गई थी। उसको अब इतना गुस्सा आता है कि इन लोगों ने उसे कैद किया हुआ था। वो वहाँ पर एक एक सोल्जर को मारने लगती है। उसने सभी सोल्जर्स का खात्मा कर दिया था, जिसके बाद दोनों Barry's और बैटमैन इसे अपने साथ ले आए थे। वो इसको इसका सूट पहनने को देते हैं, जिसके बाद इसको काफी देर धूप में खड़ा रखते हैं, जिससे उसकी सारी पावर्स ताकतें वापस आ गई थी। मगर जैसे ही उसकी पावर्स आती हैं वो कहीं पर चली गई थी। उसके जाने के बाद Barry वन समझ गया था कि अब उसे ही Barry टू और बैटमैन के साथ मिलकर Zod का मुकाबला करना होगा। यहाँ पर उसे आइडिया आता है कि अगर वो अपने ऊपर फिर से बिजली गिराए तो उसकी पावर्स वापस आ सकती हैं। अब वो बैटमैन की मशीन्स का इस्तेमाल करता है, जिससे अब ऐसा करने से उसकी पावर्स तो वापस नहीं आती, मगर वो बहुत ज्यादा जख्मी हो गया था। उधर दूसरी तरफ सुपर गर्ल देखती है कि Zod की आर्मी ने इस दुनिया के लोगों पर हमला कर दिया है। वो खुद भी जमीन पर आ चुका है, इसीलिए वो इन सबको रोकने के लिए The Flash और बैटमैन की मदद लेना चाहती थी। अब जब वो बैटमैन के पास जाती है तो देखती है उधर Barry जख्मी हालत में है। उसे जब पता चलता है कि Barry की पावर्स एक जोरदार बिजली का झटका लगने से वापस आ जाएंगी, तो अब सुपर गर्ल उसे बेहोशी की हालत में उठाकर उड़ती हुई आसमान की ऊंचाइयों में ले जाती है, जहां पर उसे जोरदार झटका लगता है और उसकी सारी पावर्स अब वापस आ गई थी। Barry टू भी उसे The Flash का सूट वापस कर देता है। फिर वो बैटमैन के एक पुराने सूट पर लाल रंग का पेंट करके अपने लिए भी एक सूट बना लिया था। अब ये सभी मिलकर Zod का मुकाबला करने के लिए तैयार थे। ये सब अब शहर में तबाही को रोकने के लिए निकल जाते हैं, जिसमें सुपर गर्ल Zod के सभी स्पेसशिप्स को अपनी पावर से तबाह कर रही थी, जबकि दोनों The Flash मिलकर बैटमैन के साथ ज़ॉड की आर्मी को मार रहे थे। अब सुपर गर्ल ज़ॉड के साथ एक लंबी लड़ाई लड़ती है। दोनों एक दूसरे पर भारी पड़ रहे थे। सुपर गर्ल अपनी आंखों से तेज लेजर लाइट रोशनी निकालती है, मगर ज़ॉड उससे ज्यादा ताकतवर था। उसने सुपर गर्ल को इस लड़ाई में हरा दिया था, जिस वजह से उसकी मौत हो जाती है। इस लड़ाई में बैटमैन भी मारा गया था, जिसके बाद दोनों बैरीज यानी कि दोनों Flash मिलकर ये फैसला करते हैं कि वो दोनों पास्ट में जाएंगे, जहां पर ये सुपर गर्ल और बैटमैन को दोबारा से जिंदा कर सकें। अब ये दोनों ऐसा ही करते हैं। ये दोनों पास्ट में जाकर सुपर गर्ल और बैटमैन के मरने वाले timeline को बदल देते हैं, मगर फिर भी बाद में किसी ना किसी तरह बैटमैन और सुपर गर्ल दोबारा से मर गए थे। Barry वन The Flash इस बात को समझ गया था कि हम अपने पास्ट के साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकते, यानी कि हमारी किस्मत और उनकी भी, हम कुछ भी नहीं बचा सकते। मगर Barry टू ये नहीं समझता। वो बार बार पास्ट में पीछे जाकर बैटमैन और सुपर गर्ल को बचाने की कोशिश कर रहा था, मगर प्रेजेंट में आकर वो बार बार मर रहे थे। Barry वन Barry टू को रोकता है और कहता है ऐसा नहीं हो सकता, हम चाह कर भी अपनी किस्मत को नहीं बदल सकते। तभी वो दोनों देखते हैं कि सभी पास्ट के टाइम एक दूसरे से टकराने वाले हैं। ऐसा इसलिए था क्योंकि Barry टू ने बार बार पास्ट में जाकर बैटमैन और सुपर गर्ल को बचाने की कोशिश की थी। यहाँ पर इनके सामने सभी दुनियाओं के सुपरमैन भी आने लगते हैं। यहीं पर वो अजीब आदमी भी आ गया था जिसने कहानी के शुरू में Barry वन को जोर से मुक्का मारा था, जिस वजह से वो अपनी इस पास्ट की दुनिया में फंसा था। दरअसल ये अजीब आदमी कोई और नहीं बल्कि Barry टू का फ्यूचर था, जो कि हजारों सालों से बैटमैन और सुपर गर्ल को बचाता रहा था, मगर फिर भी ना बचा सका। Barry वन उसे भी मना करता है कि ऐसा मत करो, हम किसी भी चीज को नहीं बदल सकते। लेकिन फ्यूचर टू के Barry का दिमाग अब खराब हो गया था। वो Barry वन पर अपने हथियार से हमला करता है, लेकिन तभी उसके सामने इस दुनिया का Barry टू आ जाता है, जिसको वो हथियार लग गया था और वो वहीं पर मर जाता है। अब क्योंकि Barry टू ही नहीं बचा था तो इस वजह से उसका फ्यूचर भी खत्म हो जाता है और जितनी भी दुनिया आपस में टकराने वाली थी सब ठीक हो जाती हैं। जिसके बाद अब एक ही Barry बच गया था, यानी कि Barry वन The Flash. वो सोचता है कि अगर वो अपनी मॉम को मरने देगा तो सब कुछ बिल्कुल ठीक हो जाएगा। वो अपनी स्पीड से भागकर उसी पास्ट के टाइम में पहुंच जाता है जब उसने टोमेटो केचप को अपनी मॉम की बास्केट में रखा था। इस बार ये उसे उठाकर दोबारा से शेल्फ पर रख देता है, मगर यहाँ पर उसने नया आइडिया इस्तेमाल किया था। वो उस टोमेटो केचप को उसकी असल जगह पर नहीं रखता, बल्कि उसे ऊपर वाली शेल्फ पर रख देता है, जिसके बाद वो अपने टाइम में यानी कि प्रेजेंट में वापस आ जाता है, जहाँ पर सब कुछ बिल्कुल ठीक हो चुका था। अब अगले दिन उसके डैड की कोर्ट में पेशी थी, जहाँ पर वकील को एक वीडियो मिलती है। ये उस वक्त की थी जब Barry की मॉम की मौत हुई और उसके डैड टोमेटो केचप लेने मार्केट में आए हुए थे। अब जब वो टोमेटो केचप को ऊपर वाली शेल्फ से उठाने लगते हैं तो उनका चेहरा भी वीडियो में आ गया था, जिससे ये बात साबित हो गई थी कि उस वक्त Barry के डैड घर पर नहीं थे, उन्होंने Barry की मॉम को नहीं मारा था और इस वजह से Barry के डैड को छोड़ दिया जाता है। ये सब कुछ Barry ने ही किया था। उसी ने टोमेटो केचप को ऊपर वाली शेल्फ पर रखा था इसके बाद Barry को बैटमैन की कॉल आती है, जो कहता है कि मैं तुमसे मिलने आ रहा हूँ। Barry जब उससे मिलने जाता है तो वो कोई और आदमी था। Barry कहता है, इस दुनिया का असल बैटमैन कहाँ पर है? वो कहता है, मैं ही बैटमैन हूँ। इसका मतलब हुआ ये था कि Barry अभी भी अपने असल टाइम में वापस नहीं आया था, क्योंकि उसने केचप की बोतल को उसकी असल जगह पर नहीं रखा था और इसी वजह से उसकी किस्मत दोबारा बदल गई। वो दोबारा किसी और टाइम में आ गया। इसके बाद कहानी के आखिर में हमें दिखाया जाता है कि Barry यानी कि The Flash इस दुनिया के एक्वामैन से मिलता है और उसे सारी बातें बताता है कि उसके साथ अब तक हुआ क्या था और कैसे वो इस दुनिया में फंसा। अब Barry The Flash कैसे निकल पाएगा इस दुनिया से। तो इसी के साथ इस मूवी की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।